पूरे देश में मकर संक्रांति की धूम है। सनातन धर्म को मानने वाले लोग मकर संक्रांति के दिन गंगा में स्नान ध्यान करके अच्छे पुण्य की प्राप्ति करते हैं। मकर संक्रांति के दिन लोग काला तिल, काला उड़द और चावल दान देते हैं। घर घर में खिचड़ी बनाई जाती है। जगह जगह पर खिचड़ी के स्टॉल लगाए जाते हैं। लोग अपने पापों से मुक्ति पाने के लिए प्रयागराज में मकर संक्रांति के पहले कल्पवास करते हैं। उसके बाद मकर संक्रांति के दिन गंगा स्नान करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, गंगा स्नान के बाद आपको रामनगरी अयोध्या के सरयू में भी स्नान करना होता है। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं आखिर ऐसा क्यों है। गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं, गंगा बड़ी गोदावरी न तीर्थ राज प्रयाग, सबसे बड़ी अयोध्या जहाँ राम लिहिन अवतार। जानिए क्या कुछ कहा रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास।
जब सूर्य की गति मकर राशि में जाती है तो उसको संक्रमित कहते हैं। वही संक्रांति के नाम से जाना जाता है। और यह पंद्रह तारीख को हो रहा, रात में चौदह तारीख को संक्र संक्रम भगवान सूर्य और मकर राशि में जाएँगे, उसे संक्रांति के नाम से जाना जाता है। और पंद्रह तारीख को खिचड़ी मनाई जाएगी। और खिचड़ी मनाए जाने की, के पहले ही लोग जाकर के प्रयागराज में ये कल्पवास करते हैं और विशेषकर खिचड़ी में स्नान करते हैं। वहाँ स्नान ध्यान करने के बाद, पूजा करने के बाद फिर आते हैं अयोध्या में स्नान करते हैं सरजू माता के यहाँ। तो ऐसी स्थिति में क्यों ऐसा होता है, वहाँ के प्रयागराज स्वयं आते हैं और सरजू में स्नान करते हैं। सरजू में स्नान करने से उनके काला शरीर होकर घोड़ा है और उनके शरीर काला रहता है। जब सरजू में स्नान करते हैं तो वह अपने दिव्य रूप में आ जाते हैं। इसीलिए यह रहता है कि जो वहाँ गंगा में स्नान करके संगम में और वो संक्रांति में किए हैं, वो अयोध्या में स्नान करें तो उनका जो प्रायश्चित है वो सब समाप्त हो जाता है। वो तो ये कहते हैं कि जो प्रायश्चित वहाँ लोग छोड़ जाते हैं उसी से हमारी शरीर काली हो जाती है और जब हम आकर के यहाँ सरजू में स्नान करते हैं तो हमारा दिव्य देव देव रूप में हो जाता है। यह परंपरा है। इसलिए वहाँ पर जो संक्रांति में स्नान करते हैं वो अयोध्या में भी आते हैं, जिससे अयोध्या और वहाँ का दोनों का शाश्वत संबंध है। और यह संबंध इसी रूप में है कि संगम में स्नान किए हैं तो आइए अयोध्या में भी स्नान करिए, तो करते हैं लोग।